बिहार सिविल कोर्ट का दोस्तों क्लर्क और पियून का परीक्षा कब होगा, इससे पहले दोस्तों एक नोटिस आया है जिसमें बहुत सारे लोगों ने फॉर्म भरा था, उनका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया गया है, रद्द हो गया है। तो आप परीक्षा दे पाएंगे कि नहीं दे पाएंगे, आपका फॉर्म रद्द हुआ है कि नहीं हुआ है, चलिए चेक करना आपको सिखा देते हैं कैसे चेक करना है। और दूसरी बात कि इसका एग्जाम कब होगा, किस महीने होगा, क्योंकि बैक टू बैक बहुत सारा नोटिस दोस्तों इसके ऑफिशियल साइट पे आ रहा है, वो सारी बातें चलिए जान लेते हैं। पहले आपको क्या करना है, गूगल पे जाके ऐसे लिखना है। बहुत सारे लोग दोस्तों पूछ रहे थे कि कैसे हम पता करें कि हमारा फॉर्म रद्द हुआ है कि नहीं हुआ है। सिविल कोर्ट पटना आप लिखिएगा, ठीक है, सिविल कोर्ट पटना लिख करके और यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, सर्च कीजिएगा। जब सर्च कीजिएगा तो आपको इस तरह से दोस्तों आएगा, ठीक है, यहाँ पे official website of district court of India करके इस पे आप क्लिक कीजिएगा। जब इस पर क्लिक कीजिएगा तो दोस्तों सिविल कोर्ट का ये ऑफिशियल साइट है। अब आपने जो क्लर्क और पियून का फॉर्म अप्लाई किया था तो आपका दोस्तों ये रद्द हो गया है कि क्या हुआ है, चलिए यहाँ से जानते हैं। ये जो नोटिफिकेशन है ना, यहाँ पे आपको दबाना है, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या कर दिया, क्लिक कर दिया। और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों जब इस पर क्लिक कीजिएगा तो ऐसे कुछ थोड़ा देर आपको वेट करना होगा, फिर ये खुल के आएगा। बिहार सिविल कोर्ट का दोस्तों परीक्षा होने वाला है क्लर्क और पियून का। धड़ाधड़ दोस्तों नोटिस आ रहा है एक के बाद एक। नीचे में जब आइएगा ना तो यहाँ पे list of candidate with marks obtained by them in prelims exam, मतलब कि ये बता रहा है कोर्ट रीडर का जो सत्रह दिसंबर को एग्जाम हुआ था उसमें कितना नंबर किसको मिला था उसके बारे में यहाँ पे बताया गया। दूसरा है list of candidate qualified in PT, सत्रह मार्च के एग्जाम में जो पीटी का एग्जाम जो हुआ था कोर्ट रीडर का, उसमें कितने लोग क्वालिफाई हैं उसका ये लिस्ट है। नीचे में देखिए लिखा है कि यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि date of written test for the post of, नहीं ये भी नहीं है, नीचे में, हाँ यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे नीचे में पियून नोटिस डेटेड सत्रह फरवरी regarding publication of rejected application form of peon, तो इस पे आपको क्लिक करना, ठीक है। इस पे आप क्लिक कीजिएगा, आपका फॉर्म रद्द हुआ है कि नहीं हुआ है ये पता चल जाएगा। इस पे हमने क्या किया, इसको ऐसे क्लिक करके और देखिए इसको ओपन कर दिया हमने। बिहार सिविल कोर्ट के क्लर्क और पियून का दोस्तों बहुत ही जल्द एग्जाम होने वाला है, किस महीने होने वाला है ये भी जानेंगे, लेकिन ये नोटिस बहुत लोग डाउनलोड नहीं कर पा रहे थे। अब इसमें क्या करना आपको, इसको ऐसे करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है ना कि लगभग दो लाख अट्ठाईस हज़ार लोगों का आवेदन रद्द हो गया है। अब नीचे में देखिए कि रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ लोगों के नाम दिए गए हैं और कारण बताए गए हैं बाकायदा कि किस कारण से आपका फॉर्म रिजेक्ट किया गया है। तो आप भी इसमें चेक कर सकते हैं, टोटल दो लाख अट्ठाईस हज़ार संख्या है, तो आप रजिस्ट्रेशन नंबर डाल करके उससे चेक कर सकते हैं। तो इसी में आपका है, ऐसा ही चेक होगा। अभी जो आप सामने नोटिफिकेशन देख रहे हैं, ये कोर्ट रीडर का जो एग्ज़ाम हुआ था दिसंबर में, उसका जो रिटेन होने वाला है ना सत्रह मार्च को, उसका नोटिफिकेशन है। इसमें लगभग एक हज़ार एक सौ चौरानवे जो पोस्ट था उसको, उसका दस गुना यहाँ पे मेंस के लिए यहाँ पे सिलेक्ट किया गया है। अब ये जो नोटिफिकेशन लगातार आ रहे हैं।
यह इस बात का संकेत है कि आयोग बिल्कुल ही एक्शन मोड में आ चुका है, वो कभी भी कभी भी नोटिफिकेशन दे सकता है। तो आप तैयारी को एकदम कंटिन्यू कर दीजिए, क्योंकि नोटिफिकेशन का माहौल चल रहा है बिहार सिविल कोर्ट के ऑफिशियल साइट पे। और यहाँ पे कोर्ट रीडर को लेकर के तीन चार नोटिफिकेशन, पियून को जो पियून वाला जो नोटिफिकेशन आया है ना, उसमें रिजेक्टेड लिस्ट दिया गया है, किनको एडमिट कार्ड भेजना है किनको नहीं भेजना है। इससे पहले छटनी किया जाता है, तो छटनी का काम पूरा हो गया। जिनको रिजेक्ट कर दिया गया, जिनका एडमिट कार्ड नहीं आएगा, उनका लिस्ट जारी कर दिया गया है। अब जो लोग बचे हैं ना, उनको एडमिट कार्ड भेजा जाएगा, तो उसको लेकर के वो लोग अपना मीटिंग वगैरह कर रहे होंगे और फाइनल नोटिफिकेशन अपडेट कर दिया जाएगा ऑफिशियल साइट पे। मार्च के अंत तक क्लर्क और पियून के रिगार्डिंग नोटिफिकेशन आ जाएगा, लेकिन एग्जाम आपका जून में होने का चांस है, क्योंकि चुनाव होगा आपको अप्रैल मई में।